इस फोन में आप जो भी यूज़ करने वाले हो वो सीधा गवर्मेंट देखेगी तो थोड़ा बच के तो भाई जब से ये स्मार्ट फोन और टैबलेट सब को मिला है सब यही देखना चाहते हैं कि क्या ये ओरिजीनल सैमसंग गलेक्सी A03S है और टैब A7 Lite है तो भाई देखो बॉक्स तो दोनों का सेम ही है बट अंदर के माल मसाले में क्या चेंज़ेश हैं देख लो मतलब जिसमें इसका पूरा डेटा रखा जाएगा वही आउन कर रही तो अपडेटेस वही प्रोवाइट करेगी और साथ अपडेट ना भी है तो यब सीधा आप इसको आउन करेंगे तो भाई ये सीधा ही खुलेगा जैसे सेम ये सैमसंग वाला रियल वाला फोन है तो राइट में सैमसंग रियल वाला फोन और गवर्मेंट वाला लेफ्ट में है तो आउन करो कि तो दोनों सेम ही रहेगा सेम है सैमसंग फोन कुलेगा लेकिन दिक्कत तब आएगी जब आप नेट से इसको करोगे नेट से कनेक्ट करते ही फोन रिस्टार्ट हो जाएगा और सीधा यूपी डेस्को वाले मूड में चला जाएगा जहां आपको सिंपल नए फोन पर इमेल से लॉग इन करना पड़ा है इसमें लेकिन सिस्टेम ऐसा नहीं है इनका नॉक्स करके कोई प्राइवेसी है उस पर यूपी डेस्को पर आपको लॉग इन करना होगा तो वहां आपका सारा डेटा कलेक्ट भी कर जाएगा और उसको मोडिफाई भी किया जा सकता है मतलब गवर् आइवेट फोन है जिसको यूपी डेस्कों करेगी और किसी भी डेटा को मोडिफाई कर सकती है जैसे नया फोन में आपको इमेल लॉग इन करना पड़ता है लेकिन इसमें खुद से एक इमेल गवर्मेंट का लॉग इन होकर आएगी जिसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं व में चेंजेज यूआई में है क्योंकि इसकी प्राइवसी चेंज करी गई है और सही भी है और परफॉर्मेंस जिससे डिग्रेड होगी मैंने पहले बता दिये था तो भाई पबजी खेलने के लिए तो मिला नहीं है पढ़ने के लिए मिला है तो पढ़ाई के यूज करेग झाल